Hello, welcome to Rahman chemistry academy for chemistry learning. अगर आप रियल में केमिस्ट्री जानना चाहते हैं, रियल कंसेप्ट को समझना चाहते हैं, रियल केमिस्ट्री की बात करना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आप इस चैनल को देखें और इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और जानने की कोशिश करें। चलिए, मैं अपने पिछले कड़ी से जुड़ता हुआ बिल्कुल मैं सॉलिड स्टेट पे आ रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि सॉलिड स्टेट जो पार्ट है केमिस्ट्री का, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ख़ासकर उससे जुड़ा हुआ एक टॉपिक आपको दिख रहा होगा, defects imperfection in solids. ये टॉपिक इतना ख़राब नहीं है, जैसा डिफेक्ट का मतलब खामियां दिखाई दे रही है, इम्परफेक्शन मतलब परफेक्ट नहीं है, तो ऐसा नहीं है। ये बेसिकली इसकी वजह से, इस डिफेक्ट और इम्परफेक्शन की वजह से सॉलिड के अंदर ड्रास्टिकली इसकी कंडक्शन की प्रॉपर्टीज़ इंप्रूव या एनहांस होती है, जिसकी वजह से हम इसका इस्तेमाल यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। पहले डिफेक्ट की अगर हम बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे कुछ बातें हमें समझनी पड़ेगी। According to third law of thermodynamics, आपने इलेवंथ क्लास में पढ़ा होगा, कहता है कि at zero kelvin temperature the perfect crystalline solids has zero entropy, मतलब उसके अंदर कोई रैंडमनेस नहीं, कोई चेंजेस नहीं, कुछ नहीं होता है। लेकिन जैसे ही आप ज़ीरो केल्विन टेम्परेचर से ऊपर आएंगे, उसके अंदर क्या होता है कि एंट्रोपी उसकी इंक्रीज़ करने लगती है, डिफेक्ट का फॉर्मेशन होने लगता है। और ऐसे केसेस में यहाँ पे देखिए ब्लैक शेडो में दिख रहा होगा आपको, डिसऑर्डरनेस या randomness of the system increase करने लगता है, डेल्टा जी बिकम नेगेटिव, मतलब फिजिबिलिटी बढ़ जाती है। इसी कड़ी से जुड़ता हुआ नाम आपको नजर आएगा, that is called electronic defects, जो सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में मैं डिटेल बताऊंगा जब इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टिविटी की बात करूंगा। बेसिकली मेरा आज का टॉपिक है, मैं Point defects पर डिटेल स्टडी करना चाहता हूं। इसमें कुछ रिलेटेड टॉपिक है, Schottkey और Frankel पे बात करूंगा। पहले हम Point defects पे आते हैं, पहले समझते हैं कि what is point defects, होता क्या है। Point defects पर अगर आप बात करें तो आपको ये साफ दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे देखिए ये ग्रीन और रेड कलर के दो डिफरेंट हमारे पास एटम्स हैं, ये आयनिक सॉलिड्स हैं, मैं आयनिक सॉलिड्स की बात कर रहा हूँ। एक कैटायन होगा, एक एनायन होगा, ऑब्वियस सी बात है। अगर उनमें से कोई कैटायन, मैं मानता हूँ कि ग्रीन वाला कैटायन है, रेड वाला एनायन है, अगर ग्रीन cation leave the lattice site छोड़ के चला जाए तो वहाँ पे एक पॉइंट साइज का होल तो ज़रूर होगा, वॉइड होगा, खाली जगह हो जाएगी। That is called defect. मतलब एक ऑर्डर्ड अरेंजमेंट में से अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम शुरू हो गई कि यहाँ पर अगला एटम गायब हो गया। दैट अगर एक एटम कोई मिस करता है लैटिस साइट से, there is a point size of defect is introduced inside the crystal lattice, that is called point defect कहलाता है। ये फर्स्ट टाइम का फर्स्ट टाइप का डिफेक्ट है। सेकंड टाइप का डिफेक्ट, अगर आयनिक सॉलिड्स की हम बात करें, हो सकता है कि पूरा पूरा line X axis, Y axis, Z axis, इन एक्सिस में से पूरा पूरा एक लाइन गायब हो जाए, एक प्लेन गायब हो जाए, सारे एटम गायब हो जाए वहाँ से। Such defect is called line defect, या हम इसको प्लेन डिफेक्ट कहते हैं। अभी जो मेरा मकसद है, टॉपिक है, वो बेसिकली मैं Point defects पर डिटेल स्टडी करना है, यहाँ पे बताना है मेरा मकसद है। The point defects अगर हम आते हैं, सबसे पहली बात है ये थर्मोडायनेमिकल डिफेक्ट्स है। टेम्परेचर इंक्रीज करने के बाद ये Stochiometric defect की शुरुआत होती है या Point defects की शुरुआत होती है। टेम्परेचर यहाँ बहुत बड़ा रोल प्ले करता है।
Stochiometric defect पर अगर हम आते हैं तो ये स्टोशियोमेट्रिक है क्या, बेसिक डिफेक्ट कैसे शामिल हो गया? कहते हैं अगर डिफेक्ट से पहले जो रेशियो था एटम और कैटायन और एनायन का, वही रेशियो अगर डिफेक्ट के बाद भी मेंटेन रहता है, वैसे कंडीशन में such defect introduce inside the crystal lattice is called stoichiometric defect कहलाता है। ये खासकर जो मैं बात कर रहा हूँ it is for the ionic solid, जहाँ पे कैटायंस और एनायंस होंगे, that defect is called point defects की बात मैं की जा रही है। उसी की कड़ी से जुड़ता है उस Point defects का जो टाइप्स हैं स्टोशियोमेट्रिक के, वो दो तरह के, एक का नाम है Schottkey, एक का नाम है फ्रैंकल। मैं Schottkey को पहले डिस्कस करता हूँ, Schottkey क्या है। कहते हैं कैटायन एनायन हमारे पास जानते हैं कि रेगुलर अरेंजमेंट में क्रिस्टलाइन सॉलिड में प्रेजेंट होते हैं। अगर when cation और anion both can leave the lattice site, जैसे यहाँ पे देखिए अगर आप तो अरेंजमेंट यहाँ साफ नजर आ रहा होगा आपको, कैटायन ए प्लस है, एनायन बी माइनस है, तो A plus B minus, A plus B minus, आगे ए प्लस होना चाहिए था, ए प्लस यहाँ से गायब हो गया, एक प्लस के नीचे क्या बी माइनस, यहाँ देखिए बी माइनस गायब। अगर ए और बी दोनों सेम प्रोपोर्शन में यहाँ से लैटिस साइड को छोड़ के चले जाते हैं, छोड़ के जाना बिल्कुल, रहना नहीं, आसपास कहीं नजर नहीं आएंगे, such defect present inside the lattice is called Schottky defect कहलाता है। इसमें हमेशा ख्याल रखना है equal number of cation, equal number of anion, both can leave the lattice site. अब सवाल उठता है ऐसा क्यों होता है? ऐसा होने के दो रीज़न है, या तो equal size of cation and anion हो, बहुत ज़्यादा उनके बीच में डिफरेंस नहीं होता साइज में। दूसरी बात कहते हैं ऐसा हो सकता है कोऑर्डिनेशन नंबर बहुत ज़्यादा हो, मतलब एक एटम से adjacent atom number of atom ज़्यादा हो, जैसे एट हो जाए, सिक्स हो जाए। ऐसे कंडीशन में क्या होता है, कैटायन को एनायन को होल्ड करने में मुश्किल होती है, वैसे कंडीशन में एनायन आसानी से भाग सकते हैं। तो ये दो कंडीशन याद रखना, अगर almost radius of the cation anion size is almost same रहता है और कोऑर्डिनेशन नंबर ज़्यादा होगा आपका, वैसे क्रिस्टलाइन सॉलिड जो है आपको खासकर Schottkey defect शो करेंगे। इसकी एक ख़ास बात क्या है कि कैटायन एनायन दोनों साथ जाते हैं, इस वजह से चार्ज ना घटता है ना बढ़ता है। सेकंड, इसी के एग्जाम्पल में आता है rock salt type, C S C L type, जिसका कोऑर्डिनेशन नंबर एट टू एट होता है। तो अब एट कोऑर्डिनेशन नंबर हो सकते हैं कि एक एटम से एट एटम सराउंड करेगा, जो कि मुश्किल काम है एट एटम को सराउंड करना। तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, that is called rock salt type structure, ये आपको Schottkey defect शो कर सकते हैं। और एक इंटरेस्टिंग बात कि जब कैटायन एनायन दोनों लैटिस साइड छोड़ के जाएंगे तो जाहिर सी बात है इसका मास थोड़ा कम हो जाएगा। जब मास कम हो जाएगा तो डेंसिटी क्या होगी, डिक्रीज कर जाएगी। इसमें देखिएगा वॉल्यूम तो सेम रहता है बट मास कम होने की वजह से डेंसिटी इसकी डिक्रीज कर जाती है, because density equal to mass upon volume होता है। इसी टाइप के डिफेक्ट को अगर नॉन आयनिक सॉलिड में यह डिफेक्ट आता है, क्रिस्टलाइन सॉलिड होंगे बट वो नॉन आयनिक, उसमें आयंस नहीं होंगे, इसी डिफेक्ट को हम वैकेंसी डिफेक्ट के नाम से जानते हैं। ये कहानी थी Point defects में, खासकर Schottkey defect की बात मैंने आपको बताई। अगला डिफेक्ट जो है वो कहलाता है basically Frankel defect. Frankel defect को हम डिसलोकेशन डिफेक्ट भी कहते हैं। डिसलोकेशन मतलब अपनी लोकेशन छोड़ के कहीं और मिल जाए हमें।
That is called dislocation defect. इस पे कहानी बड़ी अजीब गरीब है। इसमें अगर आप स्ट्रक्चर पे देखें, पहले मैं स्ट्रक्चर की बात करता हूँ। देखिए मैंने ये येलो वाला एनायन लिया है और ब्लू वाला आपको कैटायन लिया है। AgBr का एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है। अब देखिए कैटायन यहाँ से गायब होकर के इंटरस्टिशियल मतलब लैटिस साइट पे ही कहीं पे जाके बैठ जाते हैं। अगर ऐसा कुछ होता है तो लैटिस साइट छोड़ के नहीं गए, वो एडजेसेंट पोजीशन पे कहीं जाके बैठ गए हैं। ऐसे कंडीशन में सच टाइप ऑफ, अब जहाँ से वो गए हैं वहाँ पे वाइड होगा, वहाँ खाली जगह, वहाँ डिफेक्ट्स प्रोड्यूस होगा, कैटायंस का मूवमेंट होता है। Such type of defect is called Frankel defect. तो आप ये बात कह सकते हैं कि when cation doesn't leave the lattice site, it move from the different sites of the anions, अपने लैटिस साइट पे कहीं और जगह साइट पे पहुंच जाते हैं। Such defect is called Frankel defect कहलाता है। मतलब इंटरस्टिशियल साइट पे जाते हैं, मतलब उसी के आसपास कहीं चले जाते हैं। पहली बात, इसमें कैटायन एनायन ना कोई कम होता है ना कोई ज़्यादा होता है, तो जाहिर सी बात है कि इसमें आप क्या पाएंगे, इस डिफेक्ट में डेंसिटी पे कोई फ़र्क नहीं होता, मास वॉल्यूम पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दूसरी बात, ये ऐसा होता क्यों, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि दोनों कैटायन और एनायन के साइज़ में बहुत बड़ा डिफरेंस होगा। जितना ज़्यादा डिफरेंस ज़्यादा होगा अल्टीमेटली वहाँ पे क्या होगा कि वो कैटायंस मूव करना आसान हो जाते हैं। खासकर इसके कोऑर्डिनेशन नंबर वैसे वैसे कोऑर्डिनेशन कम, वैसे वैसे सॉल्ट क्रिस्टलाइन सॉलिड जिनका कोऑर्डिनेशन नंबर कम होता है वो सब Frankel defect शो करते हैं। इससे एग्जाम्पल ज़रूर याद रखते हैं आपको, Z N S type, A G C L, A G B R, A B two, A B two type. ये मैं ऑलरेडी आपको आयनिक सॉलिड्स प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ सबके बारे में, इसके कोऑर्डिनेशन नंबर कितने होते हैं, क्या होते हैं। अब इसमें ख़ास बात कहा जाता है कि Frankel defect में ख़ास प्रॉपर्टी होती है कि जैसे जैसे Frankel defect बढ़ेगा डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी बढ़ता है। और इंटिकली रीज़न क्या है कि एक साइड का चार्ज क्या होगा, प्लस चार्ज जमा होने शुरू हो जाएंगे एक साइड में, करीब आने लगते हैं, चार्ज सेपरेशन बढ़ने लगता है, नेगेटिव वाले अलग साइड चले जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट पे फ़र्क पड़ता है। इसी टाइप के डिफेक्ट को जहाँ पे लैटिस साइड पे एटम शिफ्ट करता है, लैटिस साइड को छोड़ के नहीं जाता, इसी डिफेक्ट को अगर हम नॉन आयनिक सॉलिड्स पे देखते हैं उसका नाम होता है इंटरस्टिशियल डिफेक्ट कहलाता है। सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल यहाँ पे याद करना है, एक वैसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि वैसे एग्जाम्पल का नाम बताइए जिसमें शॉटकी और Frankel दोनों हो सकते हैं, उसका एग्जाम्पल होगा सिल्वर ब्रोमाइड। तो आप इसको ज़रूर याद करेंगे। आगे देखेंगे दोनों डिफेक्ट की वजह से क्या होती है। दोनों डिफेक्ट में खास बात, दोनों डिफेक्ट में डिफरेंसेस आपको बहुत ही अच्छे से समझना है क्योंकि डिफरेंस कई बार एग्जाम में आते हैं। दोनों डिफेक्ट में खास बात है कि इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ये बढ़ाता है कि जहाँ वॉइड्स आएंगे, जहाँ पे आयंस का मूवमेंट हो सकता है, तो वहाँ पे क्या होगा, जाहिर सी बात कंडक्शन इंक्रीज करेगा, करंट का फ्लो बढ़ेगा। इसी अगर ये इफेक्ट ज़्यादातर खासकर आयनिक सॉलिड में होता है, कैन बी, अगर इसी को हम इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के नाम से भी कह सकते हैं कि अंदर कंडक्शन शुरू हो गया उसके अंदर आयंस के फ्री होने की वजह से, वॉइड्स की वजह से। तो ये बेसिकली क्या है, कंडक्शन को इंक्रीज़ करता है, इसलिए हमारे लिए इसकी प्रॉपर्टीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये इंक्रीज़ करने का मतलब है due to increase the movement of ions, ये बढ़ा सकता है दोनों डिफेक्ट। तो जहाँ पे एक आइडल क्रिस्टल था जिसमें करंट पास नहीं हो सकता था, वहाँ डिफेक्ट आने के बाद क्या होता, उसमें कंडक्शन जैसी प्रॉपर्टीज़ इंक्रीज़ कर जाती है, और इसी वजह से हमारे पास कंडक्शन की प्रॉपर्टीज़ इंक्रीज़ करने का मतलब डिफेक्ट हमारे लिए फ्रूटफुल बन जाता है, ना कि हमारे लिए कोई हार्मफुल सब्सटेंस है।
आई होप मैंने आज ये वीडियो सिर्फ Stochiometric defect के लिए बनाई थी ताकि आपको ये चीज़ें दोनों कॉन्सेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों आपको क्लियर हुआ होगा। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक इवन शेयर ज़रूर करें। और इसमें और कुछ सजेशन देना चाहें तो आप दे सकते हैं। अगर आपको लगता है कि और मैं बेहतर तरीके से वीडियोस बनाने, कुछ और चीज़ सजेशन जहाँ पे कमियाँ लगती हैं, आप उसमें हमारे साथ हमारे कमेंट सेक्शन में जाइए और वहाँ पे ज़रूर लिख के हमें बताइए। देखिए ये जितने सारे नोट्स हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं नोट्स हैं, खासकर JEE मेंस और नीट, इवन के सीबीएसई एग्जाम तो नॉर्मल है, आप आराम से बहुत अच्छा कर सकते हैं इससे। अगर नोट्स को रेगुलर आप स्टडी करें, पढ़ते रहें इसको, तो आपको बहुत बेनिफिशियल मिलेगा। Thanks for watching my videos.